जय श्री कृष्णा दोस्तों B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, अगर घर के अंदर पीपल का पेड़ उग आता है, छत पे, टंकियों के पास में, दीवारों पे, छत पर पीपल के पेड़ हो जाते हैं तो उसका परिणाम क्या होता है और उसका उपाय भी क्या करना चाहिए? दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार पीपल को ब्रह्म स्वरूप माना गया है। पीपल देवता की पूजा की जाती है, परिक्रमा की जाती है शनि ग्रह की शांति के लिए, पितृ की, पितरों के तर्पण करने के लिए, दुख दारिद्र्य को दूर करने के लिए पीपल देव की पूजा करते हैं। परंतु दोस्तों, घर के अंदर पीपल का होना शुभ नहीं माना जाता। पूजा के स्थल में पीपल का होना शुभ माना जाता है, वहां पर पूजा की जाती है। परंतु कुछ समय ऐसा होता है कि पीपल के पेड़ पर नकारात्मक ऊर्जा भी आती है, नकारात्मक शक्तियां भी थोड़ी देर के लिए आती हैं, इसलिए घर के अंदर पीपल का पेड़ हो जाता है तो इसके दुष्परिणाम हो सकते हैं। दोस्तों, अगर पीपल का पेड़ घर के अंदर हो गया है, अगर छोटा सा पेड़ है तो आप उसकी पूजा करें और उसे उखाड़ करके गमले में लगा दें और इसके बाद कहीं पर उसे लगा सकते हैं, धर्म स्थान में भी रख के आ सकते हैं। अगर पेड़ बड़ा हो गया है तो आपको चाहिए कि आप पहले उस पर कम से कम सात दिन तक उस पीपल को कच्चा दूध चढ़ा करके, हल्के से कच्चे दूध जल में मिला के चढ़ाएं, उसकी रोली मोली से धूप दीप से पूजा करें और प्रार्थना करें और सात दिन के बाद में तब उस पीपल के पेड़ को उखड़वा के कहीं लगवा दें। अगर उखड़ नहीं सकता तो किसी और से कटवाएं, आप स्वयं ना काटें। और उस पीपल के पेड़ को पूजा करके सात दिन तब कटवाएं और उसके बाद में उस वृक्ष की जगह आप एक नया वृक्ष जो है पीपल का कई स्थान पर जरूर लगाएं और पीपल देवता से क्षमा याचना जरूर करें। इस तरह से इस विधि के द्वारा अगर आप पीपल देव का ये उपाय करते हैं तो पीपल देवता के प्रकोप का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों, आप इस जानकारी को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।